जय जीवदानी। Beauty with Astrology के फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर एक विशेष चर्चा लेकर आ रही हूँ कि बुध हो रहे हैं मार्गी 19 अक्टूबर 2021 को। बड़ी मज़ेदार बात है कि बुध सूझबूझ के दाता, समझदारी के दाता, बड़े ही चंचल, बड़े ही खुश मिजाज, बड़े ही कोमल युवराज बुध जो कि पीड़ित थे मंगल के साथ और स्वग्रही होकर उच्च के होकर भी कुछ कम ही कर पाए, ज़्यादा अपना फल नहीं दे पाए, वो बुध एक तो 22 अक्टूबर को मंगल के चंगुल से मुक्त हो रहे हैं और इसके साथ इससे पहले 19 अक्टूबर 2021 को हो रहे हैं मार्गी। अब आपको तो पता है कि बुध कहाँ कहाँ के दाता है। अगर आपके शरीर में बात करें तो आपकी त्वचा में कोई बीमारी थी या आपके दांतों में कोई बीमारी थी, दांतों का भी दाता माना जाता है बुध को, और budh ke upaay में फिटकरी लगाने से दांतों में भी बुध फायदा देता है। साथ में समझ लीजिए बुध जो हैं वो फेफड़ों के दाता होते हैं, इसीलिए वो श्वास के दाता होते हैं, वो वायु तत्व हैं, आपकी सांस ठीक से चलती है, बुध दाता होते हैं। आपके साथ में किडनीज के तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किडनी, जो आपके सिस्टम में से एक्सट्रैक्ट सब बाहर निकालती है। इसके साथ बुध दाता होते हैं आपके हाथों के, जो हाथ आपके काम करते हैं उन हाथों के दाता होते हैं, आपके जंगा के दाता होते हैं, आपके जहाँ तक हम देखे जाएं तो ब्रेस्ट स्त्रियों में या छाती पुरुषों में उसके दाता होते हैं। बुध आपकी बुद्धि के दाता होते हैं, जिससे आपको सूझबूझ आती है, आपके व्यवसाय के दाता होते हैं। आपके जीवन में बुध का बहुत बड़ा महत्व है। और देखने को तो बहुत ही सुकुमार और लोग कहते हैं कि नपुंसक हैं बुध, लेकिन नपुंसक नहीं, ये नपुंसक होते हुए भी अगर हम बात करें आपके विचार से तो ये ऐसा कमाल दिखाते हैं अपनी ग्रह दशा में कि इंसान को अर्श से फर्श पर बिठा देते हैं। और अगर ये नेगेटिव हो जाएं, क्योंकि ये इतने कोमल से हैं कि जिसकी छाया में बैठते हैं, जिसके साथ बैठते हैं वैसा ही बिहेव कर देते हैं। तो जैसे मंगल के साथ बैठे तो एकदम गुड़ुंद हो गए, एकदम चुप हो गए, एकदम से इन पर मंगल का प्रभाव हो गया। ये किसी भी नेगेटिव ग्रह के साथ बैठ गए तो उसका प्रभाव जल्दी ले लेते हैं और शुभ ग्रह के साथ बैठकर ये शुभ का भी प्रभाव लेते हैं। इनके मित्र होते हैं शुक्र, शनि, राहु, तो उसके प्रभाव से तो ये बहुत ही बलशाली हो जाते हैं। और ये इन दिनों बुध जो हैं ये अपनी उच्च राशि में बैठे हुए थे, एक बार थे, फिर आगे तुला में गए, फिर वापस आए, फिर ये वक्री थे, फिर अब मार्गी हो रहे हैं और अब अपना पूरा प्रभाव दिखाएंगे। फिर भी याद रहे एक बात आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है कि बुध अपना प्रभाव दिखाए इससे पहले जिनके 4, 8, 12 में बुध बैठा हुआ है वहाँ पर बुध का प्रभाव इतना ज़्यादा नहीं होता है। और एक बात के बुध किस नक्षत्र में बैठा हुआ है ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो बुध आजकल हस्ता नक्षत्र में चल रहे हैं, चंद्र के नक्षत्र में, और बहुत बेचैनी है बुध लग्न वालों को, मिथुन और कन्या लग्न वालों को, तो ये यहाँ पर अपना कोई मज़ा नहीं दिखा पा रहे, अपने परम शत्रु के साथ चल रहे हैं और इसके बाद भी ये अपने परम शत्रु के नक्षत्र में रहेंगे जिसका नाम है चित्रा। तो चलिए देखते हैं कि बहुत ज़्यादा पीड़ित व्यक्ति, अब एक रूम में ज़्यादा चार दुश्मन बैठे थे, उसमें से दो दुश्मन मार्गी होना अच्छी स्थिति और दूसरा दुश्मन मंगल वो जा चुका है या जाएगा, तो जिस वजह से ये आधे तो आश्वस्त हो गए और अब अपना अच्छा फल देना ये शुरू करेंगे। चलिए जानते हैं मेष से लेके मीन राशि पर इनका प्रभाव संक्षेप में। मेष राशि, मेष राशि के लिए बुध आपके पराक्रम के और आपके षष्ठ भाव के दाता, तो आपकी आक्रामक रूप से काम बढ़े। अब आप काम कर रहे हैं, यात्राओं पर जा रहे हैं, आपके छोटे भाई बहनों की तबीयत ठीक है, वो सपोर्ट कर रहे हैं, आपके लोन्स खुल रहे हैं, आपको कर्ज वगैरह मिल रहे हैं, आपके कर्ज चुक सकते हैं, आपकी तबीयत ठीक हो सकती है, आपके विरोधी जो हैं वो शांत हो जाएंगे। वृषभ राशि, आपके परिवार से रिलेटेड, बुद्धि से रिलेटेड समस्याएं थी, तो अब आपको बुद्धि भी सही चलेगी, अब आपके डिसीजन सही होंगे, परिवार सपोर्ट करेगा, वाणी में हो जाएगा, बच्चों के लिए डिसीजंस अच्छे होंगे, उनकी अध्ययन आपकी अध्ययन पढ़ाई अच्छी होगी, मित्र अच्छा व्यवहार करेंगे। मिथुन राशि, बहुत फर्क पड़ेगा आपके लिए बुध का मार्गी होना, और आपकी सबसे पहले तो तबीयत ठीक करेगा ये, और उसके साथ साथ आपको घरेलू सुख व्यवस्थाएं देगा, हेल्पर्स आपको तंग कर रहे थे उससे निजात देगा, वाहन ले सकते हैं आप, आप घर में रेनोवेशन करा सकते हैं, दिवाली आ रही है, और साथ साथ आपका अपना आकर्षण बढ़ेगा, आपके अंदर एक बुझा बुझा सा मन जो था वो जागेगा। आपकी तबीयत जो बहुत ज़्यादा हाथ वाथ दुख रहे थे, कुछ किडनी से रिलेटेड परेशानी थी या आपके नौकरी से रिलेटेड परेशानी थी, आपकी बुद्धिमत्ता से रिलेटेड आपको स्ट्रेस था, तो वो सब ठीक होगा। कर्क राशि, आपके द्वादश और आपके पराक्रम के स्वामी अब जाकर आपके प्रेम संबंध खुलेंगे, यात्राएं खुलेंगी, काम करने को मन करेगा, खर्च अच्छे होंगे, शुभ होंगे। आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा हरा चीज़ें खानी है, आपको budh ke upaay कुछ नहीं कर सकते आप सिवाय इसके कि आप हरी चीज़ें खाएं, आप तुलसी के पत्ते या पालक की सब्ज़ी या मूंग मेथी खाएं तो आपको थोड़ा सा बेटर फील होगा। सिंह राशि, आपके लिए आपके लाभ भाव के और धन भाव के दोनों ही स्वामी, तो पैसा ही देते हैं आपको बुध, तो पैसा आपका बिगड़े ना, आपके किसी प्रकार से धन लाभ हो जाए, आपका पैसा आ जाए, विवादों से मुक्ति मिले, कोर्ट केसेस से मुक्ति मिले, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद खत्म हो, परिवार में खुशी आए और आपके वाणी में हो जाए, छिटपुट धन लाभ भी हो जाए, आपका संचित धन भी बने, तो अच्छी स्थिति है। कन्या राशि, आप बेहतर स्थिति में पहले से ज़्यादा आकर्षण, ओज वापस, ये देखिए कि आपकी नौकरी लगने के पूरे आसार बने, आपके व्यवसाय बढ़ने के पूरे आसार बने, पर्सनालिटी में आकर्षण, मीडिया से रिलेटेड काम बने। आप अब सोचेंगे सही, आपकी जो डिसीजन मेकिंग पावर है वो बढ़ेगी, कॉन्फिडेंस दुगना होगा। तुला राशि, बुध का मार्गी होना, व्यवसाय का बढ़ना, भाग्य से रिलेटेड काम बढ़ना, विदेश रिलेटेड काम बढ़ना, प्रेम संबंध ठीक होना, यात्रा पर निकलना और कुछ अच्छे काम ऑफर हो रहे हैं उसको तुरंत ले लीजिए और आप अपने खर्चों पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए, लेकिन अच्छे के लिए हो रहे खर्च। और साथ साथ आपको कोई संबंध, प्रेम संबंध अच्छे उच्च कोटि के हो सकते हैं, उच्च कोटि का काम भी हो सकता है विदेश में। वृश्चिक राशि, आपके लिए आपके अष्टम भाव के लाभ भाव के स्वामी अब तबीयत भी ठीक करेंगे और अचानक से धन लाभ देंगे, अचानक से पैसा आएगा, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड लाभ हो जाएगा, कोर्ट केसेस में जीत हो सकती है, विवादों से बाहर निकल सकते हैं और अगर आप कुछ धार्मिक गतिविधियां कर रहे थे तो वो भी हो सकती हैं। व्यावसायिक पार्टनर और विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ अब आपका मनमुटाव खत्म होगा, व्यवसाय को आप आगे बढ़ा सकते हैं। धनु राशि, विवाहित जीवन से रिलेटेड कोई प्रस्ताव आएंगे आपको और अब आप काम भी जोर शोर से कर पाएंगे। आपके व्यवसायिक पार्टनर से भी सपोर्ट मिलेगा, अगर आप विवाहित हैं तो उनसे भी सपोर्ट मिलेगा। व्यवसाय खूब बढ़ा सकते हैं आप, अच्छे अच्छे ऑफर आएंगे मीडिया से रिलेटेड, या आपको कोई काउंसलिंग, कंसल्टेशन, अंक ज्योतिष, कोई भी बड़ा ओहदा, सीईओ वगैरह जैसा मिल सकता है। मकर राशि, आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति बनी है कि देखिए षष्ठ भाव के और भाग्य भाव के स्वामी तो लोन्स वगैरह भी खोलेंगे, आपके बैंकिंग रिलेटेड व्यवहार सुचारू होंगे, रोग से मुक्ति मिलेगी, कर्जों से मुक्ति होगी, आपके जो दुश्मन थे या विरोधी थे वो शांत हो जाएंगे, नई यात्राएं हो सकती हैं, आपके पब्लिक इमेज अच्छी हो सकती है, वाणी में हो जा सकता है। आप अपना कोई अच्छा ऑफर छोड़िएगा नहीं, अब आपको ऑफर्स आ रहे हैं। बड़े भाई बहनों से संबंध अच्छे होंगे। कुंभ राशि, बच्चों से रिलेटेड जो समस्याएं थी वो ख़त्म, तबीयत से रिलेटेड जो समस्याएं थी वो ख़त्म और आप पहले से ज़्यादा आश्वस्त होंगे। कामों को लेकर, अपने व्यवसायिक पार्टनर के साथ संबंधों को लेकर, विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ संबंधों को लेकर और अपनी तबीयत को लेकर विशेषतर अपनी कोई स्किन या किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स वगैरह सॉर्टेड होंगी। सांस की किसी को समस्या थी तो वो भी ठीक होगी, अच्छा डॉक्टरी इलाज मिल जाएगा और अब आप फुल फोर्स में व्यवसाय के लिए भी आगे बढ़ सकते हैं। मीन राशि, घरेलू समस्याएं और आपकी विवाहित जीवन की समस्याएं खत्म, जो कोई तबीयत खराब थी वो भी बेहतर होगी। अब बुध आपको बेटर रिजल्ट देंगे। वैवाहिक जीवन और व्यवसायिक पार्टनर के साथ मिलकर कुछ काम करने का आप काम कर सकते हैं। अपनी माता के साथ भी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, घर में रेनोवेशन कर सकते हैं, हेल्पर्स आपका साथ देंगे, वाहन खरीद सकते हैं और बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। अब बड़े से कमज़ोर से दिखने वाले ये बुध युवराज बुध नाजुक से बुध सभी राशि वालों को अच्छा प्रभाव तो देंगे। याद रहे कि वो हस्ता और चित्रा नक्षत्र में है तो थोड़ा सा प्रभाव कम ही रहेगा, लेकिन अच्छा प्रभाव ज़रूर मिलेगा। मैं kaamini khanna बता रही थी मेष से मीन राशि पर मार्गी बुध का क्या प्रभाव पड़ेगा। अपनी व्यस्तता के कारण मैं इस विषय में आपको वीडियो नहीं, लेकिन मैंने आपको विस्तारित रूप से अच्छे से समझाया है कि बुध का क्या असर होगा। ध्यान से सुनिएगा और वैसा ही व्यवहार कीजिएगा। God bless you, take care and good bye. आगे दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।